हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल के टीम मोम आइडियास में आज मैं आपके लिए डॉर्मेट कलेक्शन की वीडियो लेकर आई हूँ यह मेरा फर्स्ट डॉर्मेट है इसे मैंने पत्ती के आकार का बनाया है इसे मैंने तीस फंदे से बनाया है चलो बनाते हैं क्योंकि यह हमारा पत्ती वाला डॉर्मेट है सबसे पहले फर्स्ट बंदे को हम ऐसी उतारेंगे हम पंद्रा भंदे हम ग्रीन के बनाएंगे एक दो तीन चार पाथ छेए साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा फंद्रा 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 करते हैं बना लिए, अब यहां से हम दूसरा कलर लगाएंगे, बारा पंदेश के बनाएंगे, और इन से, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, यह तीन फंदेश को हम यहीं चोल देंगे, प्रेट को पीछे करेंगे, यह सभी डिजाइन हमारे उल्टी साइट से ही बनेंगी, जो कलर से उसी कलर से हमको बनाना है, अब हमको यह वाला कलर पीछ ले जाना है, और क्रॉस में लेते वे इस ग्रीन को लाना है, ग्रीन को बनाएंगे, और लास्ट वाला पंदा हम सीधा बनाएंगे, अब हम बेक साइड आ गये हैं, पहला पंदा उतार लेंगे, अब हम तेरा पंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, ये तेरा, अब ये दो फंदे ग्रीन के, यहां पैसे, यहां से हम दूसरा कलर लगाएंगे, में दो फ्रीट को दबाएंगे, तक इदर सपाई आए हमारी, यह ओरेंज के लरवाले को भी पंदों को हम बनाएंगे अब दो पंदे हम ओरेंज के छोड़ेंगे अब यलो कलर को हम पीछे करेंगे ग्रीन दागे को सामने लाएंगे क्रॉस करते हुए और सबी पंदे हम बून लेंगे अब लाश पाला पंदा हम सीधा बनाएंगे अब हम बेक साइड आएंगे अब हम ग्रीन करके दो पंदे दो पंदे हम आएंगे बनाते जाएंगे और दो पंदे हम इधर पीछे की साइड से छोड़ते जाएंगे चलो आपको एक बार और बता देते हैं कि वस्ट पंदा मुतार लेंगे कि अब हमारे यह दो पंदे हैं बनाये अब हम और इंगी है पिर हमने और इंग से बनाएंगे फिर हम यलो से बनाएंगे कि यह पंदे हम जब तक बनाएंगे जब तक हम इन फंदों को बनाएंगे पीछे साइड हमारे तीन फंदे है तो फ्रांट में भी तीन फंदे होंगे हमारे कि इसी तरह दोस्तों आप बड़ा वाला डॉर्मेट भी बना सकते हो हमें यलो के दो फंदे को चोड़ूंगी तेट को क्यां करूंगी अब जो पंदे जिस कलर से उस कलर से बनाएंगे कि यह बहुत बतला हूं था इसलिए मैं इसको डबल कर लिया है हमें इस बना सकते हैं यह दोस्तों देखो हमारी डिजाइन और इंसे यलो से और इंसे अब यलो के दो बनाएंगे जब तक हम तीन पर आ जाएं फिर आपको बताती है अब दोस्तों हम तीन फंदे तक आ गए हैं और हमारी हापकली बनके तैयार हो गई है अब हम एक रो पूरी उल्टी उल्टी ग्रीम से बनाएंगे यह फर्स्ट वाला बंदा हम उतार लेंगे अब हम एक रो बना लें फिर आपको बताते हैं दोस्तों हमने दो चलाइक ग्रीम से बना लिए हाप पत्ति की डिजाइन अब हम यहां से बनाएंगे औरेंज कलर से चलो बनाते हैं कि अद्साइड में आगए हम पाश पंदको उतारेंगे तीन फंदञा हम बनाएंगे हैनि पंदे गे बाद हमने अरेंज कल़ड़ लगा耶 तब हम औरेंज कलर लगाएंगे और इंज से हम 12 फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छे, दूने, बारा, औरेंज को औरेंज तलर से बनाएंगे, यहां तक बना ले, फिर आपको बताते हैं, अब दोस्तो औरेंज की लाइन बना लिए, अब हम यलो की बनाएंगे, दो फंदे हम ग्रीन से इधर बनाएंगे, और बारा फंदे यलो की बनाएंगे, चलो बनाते हैं, बनाएंगे, बारा फंदे हम यलो की बनाएंगे, बारा फंदे हम यलो की बनाएंगे, दो फंदे, इधर कम होते जाएंगे, और यह ग्रीन के दो फंदे इधर बनाते जाएंगे, अब बीच में हम बारा फंदो को बनाते जाएंगे, यह पत्ती हमारी नीचे के साइट आते जाएंगे, अब दोस्तो हमने येलो कलर से बना लिया आप ओरेंज बनाएंगे 2 फंद इधर से बनाएंगे और यलो के दो फंद इधर से बनेंगे इसी तरह हम यहां लाश्ट तक बना ले फिर आपको बताती हैं अब दोस्तों हमारी पत्ती बन के तयार हो गई है अब हम यहां से सुर्वात करेंगे जैसे प्रंट में का रहा था दो सलाई हम उ उसी तरह सेकंड पत्ति को बनाना है और हमारी किनारी की फर्स्ट बंदे को हमने सीधा बनाया तो इसकी किनारी की बाउंटरी भी अच्छी चेन की तरह बनी है और सेंटर पाइंट का बंदा भी एक सीधा बनाया तो इसका सरकल भी एक चेन की तरह बनेगा और हमारी पत्ति का कलर कामिने समी बहुत अच्छा बना है यहीं आपको मेरे डूर मेट पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें कमेंट्स करें सब्सक्राइब करना ना भूले